गुद्वानिंग स्टूडेंट्स, आएप मिकीता चर्मा प्रुम पॉपलिक स्गूल सेकर सुडेंट्स, कल में चप्टर सेक्ट्ड श्टार्ट दिया था उसमें उसमें पार्स वे गुप्टिर थी जो बैसी पार्स है वो हर्डड़ बेव वे खोर जो में बाहिके वह देख थे इंपुट डिवाईज, प्रोसिंग डिवाईज, आउट्बॉट डिवाईज, एnd ऍौझड स्टोरेज डिवाइज आज हम इंपूट डिवाइज की जो भी पार्ट्स हैं उसके एक्जाम्पल्स उसके टाइज हैं उन बहुत डिटेल में देती हुए सो लेट स्टार्ट इंपूट डिवाइज हैं इंपूट डिवाइज अब इनके जो टाइज हैं इसमें फर्स टाइप है हमारा जो पहना टाइप है आपना हो है कीबोर्ड अब अब आपका यह जो कीबोर्ड है वो कैसे है करता है यह क्या है और यह क्या करता है तो देखो इस दो मॉस्ट इस दो मॉस्ट इस दो मॉस्ट कोमनली यौस्ट इस दो मॉस्ट इस दो मॉस्ट वी देखों देर आर There are 104 keys in a standard keyboard. In a standard keyboard. Keys are used to enter data and instructions. Instructions. We write letters. Sentence. Sentence. Number. We write letters, sentences, numbers and symbols. Symbols with the help of a keyboard. With the help of a keyboard. अब देखों कीबोर्ड में देखते हैं. कीबोर्ड है जो क्या काम आता है और उसमें कितनी चीज होती है तो देखो. It is the most commonly used input device. यह बहुत जादा common सामाने तोर पे use होने वाली input device है. There are 104 keys in a standard keyboard. एक standard keyboard में एक स्टोर चार की रन्यान में इस 104 keys होती है. Keys are used to enter data and instructions. उन keys का हम क्या use करते हैं? उन keys का हम उप्यों करते हैं? Data को enter करने के लिए और instructions के लिए. फिर देखें, we type letters हम क्या type कर सकते हैं? हम letters type कर सकते हैं, sentences type कर सकते हैं, numbers type कर सकते हैं, and symbols type कर सकते हैं with the help of a keyboard. किसकी help से? Keyboard की help से हम क्या कर सकते हैं? Letters, sentences, numbers and symbols type कर सकते हैं. फिर देखें, second input device कौन सी है? Second होनी चाहिए, हमारी let's case is mouse. So, let's see mouse. रेखें, it is a pointing device. ये क्या है? A pointing device है. It is used, it is used to select, select, open and move. and open and move the, move the icons on the screen. अब देखें, अब देखें, अब देखो, it is a pointing device. ये pointing device क्यों है? ये किसी भी चीज को point out करती है. और वो pointing device है, क्योंकि point out क्या सकते है? ये किसी भी चीज़, इसका जो arrow होता है, इसको एक समझा दिया, एक आप समझे, इसका जो होता है? अगर एक बार किया दोबर किया अगर पॉइंटा हो जैंटी होई पहले से मेच करते हैं कि वाले क्या से है जिसकी वजह से हम क्या नहीं चापाई इसको स्वाल नहीं चापाई तो यह जो आपका माँस कहाता है इसका यूज है प्यों करने का तरीकर प्यों कर देख कर सकते हो जो आपकी स्क्रीण पर आइकंश होते हैं उन्हें अब select कर सकते हैं, open कर सकते हैं and move कर सकते हैं के बाद आपने देखना है joystick हर जो input device है वो कौन सी है? joystick अब आपको देखना है कि joystick क्या आपाद है it is used for playing games it is used for playing games on the computer on the computer it helps us to it helps us it helps us to it helps us to move object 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 or pointer object or pointer in any in any direction in any direction on the screen direction on the screen अब देखो joystick क्या काम आता है joystick लगब गेम हैं लेकि यही काम में आता है अब देखो it is used for playing games on the computer इसका उप्योग यह है कि यह है computer पर गेम खेलने के लिए काम में आता है första is और सिक्योग इसको इस काम में गेम है सियड़को ऊप्जेक्ट के यह जाने आ drain, में इसको है help करता है फिर देखें next देखते है trackball trackball क्या इसमें आता है और यह है हमारी कैसे यह करता है it is like and it is like and upside upside down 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 mouse we roll the ball we roll the ball we roll the ball with our finger with our finger with our finger with our finger in order to in order to in order to in order to move the pointer move the pointer move the pointer on the screen on the screen अब देखो इसमें क्या है it is a lie like and upside down mouse यह एक तरीकी का mouse है जैसे आप देखते हो जो bound होता है इसमें लेफ्ट राइट बटन के लबाए एक इस बील सा लगावा होता है और कुछ जो आपके माउस होते हैं जो इसमें एक बोल से लगी वी होती है ठीक है तो बी रोल दे बोल विद आवर फिंगर जब हम उससे बोल और रोल करते हैं तो इन फिंगर हमारे फिंगर से अर्डर पोईंटर को करने में काम आता है जैसे आपने अपने फिंगर से उसको ओर्डर दिया है जैसे आपने उसको आदेष दिया है वैसे ही वो दो दिए अब देको नेक्स है लाइट पेंग लाइट पेंग लाइट पेन अब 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 यह दिपने कि लाइट पेन हमारा जो लाइट पेन है वो हमारी क्या से है रूप करना है तो देखो यह क्या है एक पेन शेफ्ट डिवाइस है यूजड पेन शेफ्ट डिवाइस है यूजड पेन शेफ्ट डिवाइस है यूजड पेन शेफ्ट डिवाइस यूजड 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 On the screen, on the screen, or to make, or to, or to make a menu selection, a menu selection, architect and engineer use this device for design. अब देखो, it is a paint shaped device, used to draw on the screen, or to make a menu selection, देखो इस जो light paint है, इसका use क्या किया अधर तक है, यह जो आपकी input device है, यह paint आखार के होती है, जो आपका paint होता है, उसी shape में बनी होती है, ठीक है, और इसका use रसके draw on the screen, screen पर ही, direct screen पर ही, draw करने के लिए, or to make a menu selection, और menu selection को बनाने के लिए, और इस device का useful करता है, architect and engineer करते है, for, क्या परपस होता है, designing का परपस होता है, उनका, designing के लिए वो use करते है, फिर देको microphone क्या करता है, it is a device used to record and store our voice and other sound in the computer, जो आपका microphone है, वो एक ऐसी device है, जो record करता है, हमारी voice को record करता है, उसके साथ का, उसे store भी करता है and other sound in the computer, और और भी कोई sound होगा, उसको भी वो आपके number के अंदर है, record करेगा, फिर देको scanner, it is used to copy the documents, scanner क्या करता है, आपका जो भी documents होता है, उसको copy करता है, उसको digital phone में लेकर आता है, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, और इससे related कोई भी problem है, तो डियर इसको के WhatsApp लंगर कर मेंसेज कर सकते हैं, thank you, करो अपन सब्सक्राइब,